वेलकम तो आर चैनल ग्यापन एकेडमी इस वीडियो में लोग देखेंगे 3.6 का ये कुश्चन नमबर जो 2 है उसका एक नमबर कोश्चन है देखें इसमें किस टाइप की कोश्चन है थोड़ा सा इस कुश्चन को ध्यान से समझेगे इसमें है डाउनेस्टीम और अपेस्ट ये क्या बला है डाउनेस्टीम और अपेस्टीम यानि अनुकूल और प्रतिकूल अगर ये भी समझ मैंनी है तो अनुकूल का मतलब होता है मानलीजी कि आप कहीं नदी में तैरने के लिए गए हैं तो दो तरह के समझेगे एक तरह तो पानी ऐसे बहरा होता है तो अगर जि अगर अप तैर है तो उसको बोलते हैं हम लोग अनुकूल क्या बोलते हैं उसको अनुकूल इंगलिश में क्या बोलते हैं उसे उसे बोलते हैं डाउन नीचे के तरफ ढलाओ ढलाओ के साथो साथ अगर आप चल रहे हैं तो उसे क्या बोलते हैं अनुकूल अगर आप पानी बह रहा है इधर से और आप उपर चड़ने की कोशिश कर रहे हैं पानी को मतलब पीछे करके आप ऐसे इधर से जाने की कोशिश कर रहे हैं तो इस चीज़ को बोलते हैं हम लोग प्रतिकूल यानि आप एस्टीम क्या बोलते हैं आप एस्टीम समझ गए अब आप खुद लगिए दोड़ाने दबा के तो क्या होगा उसके स्पीड बढ़ेगा की घटेगा पहले से बेचारा धीरे-धीरे दोड़ रहा है अब आप काके जिएगा आईएगा उसको हाथ पकड़के और दोड़ाना शुरू कर दीजेगा इसका मतलब वह अनुकूल जा रहा है आपके स साथ उसका भी यसीन तुष में दूव यसीन ए एक टो चोटे बच्चे की एक जो आप दोड़ा है उसका स्पीड वैसे इसमें भी अगर यहान पर कोई नाव है न Auf एक तो जो नाव चलाएगा तो नाव अपने टाकत से चलाएगा उसका स्पीड है ठाएगै औरugen ये तो ध रहें जिदर से हावा बहता है अगर उदर से आप बाइक चलाते हैं तो बाइक अराम से या फिर साइकल चलाते हैं तो मेहनत नहीं लगता है क्योंकि कुछ हावा धका मार देता है ठीक है अब कुछ आप आपका स्पीड कुछ होता ही है तो इसमें दू स्पीड होता है एक आपका मेहनत वाला स्पीड जो साइकल आप चला रहे हैं और एक हावा जो धक्का मारता है उसका स्पीड मान लीजिए कि आप दू किलो मिटर प्रती घंटा के स्पीड से क्या कर रहे हैं साइकल चला रहे हैं ध्या आपका उसमेश्विड लेकिन यही बाबू अगर ध्यान दीजेगा अगर मान लिजे कि इधर से हवा बहरा है चाहिए पानी बहरा है ऐसे धलाव है 5 किलोमेटर प्रती घंटा के हिसाब से एक नाव यहाँ चल रही है नाव को थोड़ा सा उपर बनाते हैं यह मान लिजे कि नाव हो गई पांच किलोमेटर से उपर चढ़ रही है अग उदर से दो किलोमेटर से पानी आ रहा है तो जाहिर सी बात है पानी रोकेगा पानी रोकेगा तो नाव का स्पीड कम हो जाएगा शुरू में पांच था जब पानी रोकना शुरू किया तो दो से उपर से दो आ रहा है तो दो से स्पीड को क्या कर देंगे माइनस कर देंगे जैसे कि 5 इदर से जा रहा था मानले जीए इदर से 2 इदर से आ रहा है तो 5 में से 2 जाएगा कितना हो जाएगा 3 किलो मेटर प्रति घंटा इन्नाओ का स्पीड हो जाएगा तो उमीद करते हैं कि आप कोई समझ में आया होगा अनुकुल और प्रतिकुल अनुकुल मने साथो साथ प्रतिकुल मने बिरोध अब देखिए कोश्चन के तरफ हम लोग देखते हैं कोश्चन में एक परसेंट आपको डाउट नहीं रहेगा बहुत असान कोश्चन है अच्छा बता है यह तो हम लोग घूमते घूमते एक कोश्चन को बना सकते हैं कैसे ही तो हमेशा घटना घटने रहता है क्या हावा बहता है तो हालत खराब हो जाता है यह ते ऐधर से हवा बह रहे हैं तो दो घंटा में 20 किल साकती है तो दो घंटा में कितना जा सकती है 20 किलोमेटर जा रहे है इसको मजार है जाने में इसलिए इतना दूर चली गई वैसे नहीं तैरती तभी भी पानी का अगर स्पीड है तो ऐसी मतलब सिर्फ उपर रहे पानी के उपर तो तैर के दूर तक जा सकती है अब यहां पे हुआ क्या कि दू घंटा में बैचारी कहां चली गई दू घंटा में ह मतलब आवर होता है दू घंटा में 20 किलोमेटर निकल ली 20 किलोमेटर अब उधर तो पहुच गई लेकिन उधर से आना भी है क्या करना है आना भी है तो दो घंटा में रूख गए बोली कि अब दो घंटा में वापस तो चले जाएंगा नहीं यहाँ पे लेकिन दो घंटा में जब इधर से चली तो अमातर चार किलोमीटर चली तो बोला जा रहा है इसका मतलब पानी बहुत फ़ाश्ट भाग रहा है इस लिए तो जल्दी पहुच गए लेकिन आने में तो बाब दादर यहाद दिला देगा तो वही बात यहाँ पे हो गया ठीक है तो अब यहाँ पे पूछा जा रहा है कुषी ने पूछा की एक बाद इसका मतलब पानी का स्पीड है, पानी इधर से जा रहा है, तो बताइए कि पानी का स्पीड क्या है, दुसरा आदि मैं ठीक है, पानी का स्पीड तो है, लेकिन रीतू भी तो मेहनत कर रही है, तो उसका कुछ स्पीड होगा, तो बताइए रीतू का स्पीड क्या है, तो यहा को रीतु कितना के SPER睡 से तहरी हो पता है तो मानते हैं यहाँ पह— माना की क्या हो जाएगा? रीतु की चाल एक्स किलोमीटर पती घंटाite A light in theiona एक घंटा में रीतु केतना तहर सकती है, X किलोमीटर पती घंटा visited wrapper यहा फिर रीतु द्वारा सकता है कि रीत्व तारा जा रहा है उसकी चाल ऐसे भी यह ब्रेख सकते हैं रित्व की साथर्णंत्रすट यह तो हो गया गेंगी संद्थäre की चेन अब दारा कीरे हिए की ट्याल कितना हो ज्युंटाइक और यी किलो zab्लक मिंटर crowd आप सोचके बताईए कि रीतु की चल और जब धारा के साथो साथ अगर डाउन स्टीम में जाएगा तो यह दूनों को जोड़ना पड़ेगा कि दूनु चाल मतलब वही स्पीड समझ रहा है न तो यह दोनों क्या हो जागा जोड़ना पड़ा कि धारा के साथो साथ अब यहा एक तो रीतु खुद से तैरेगी एक तो पानी उससे धका मार के ले जाएगा तो दूनु का स्पीड मिला के बढ़ जाएगा तो इसको जोड़ेंगे तब न बढ़ेगा एक्स पॉलस वाई किलोमीटर प्रती घंटा अब धारा के प्रतिकूल रीतु की चाल यह देखिए प्रतिकूल लिखे हैं बाकी इसका मतलब यह होता है ठीक है दारेक के प्रतिकूल तो देखिए रीतु तो बेचारी सही जा रही है पानी मान लिखे कि रीतु उदर से सही आरे प्रतिकूल माने उल्टा पानी न उसको रोक दे रहा है तो रीतु का स्पीड कम हो जा रहा है तो पानी हिस में से घड़ा दो, तो ये क्या हो जाएगा, किलोमीटर प्रती घंटा, प्रस्ण से, अब यहाँ देखिए, प्रस्ण से चाल बराबर का होता है, या समय बराबर लेते हैं, समय केतना लिए, दो घंटा लिएं, तो समय बराबर होता है, दूरी, अब बटा में, चाल, समय कितना लगा है, तो समय लगा है दू घंटा, कब जब वो 20 किलो मीटर गई है, 20 किलो मीटर कैसे गई है, तो धारा के साथो सा डाउनने स्टीम में गई है, तो चाल कितना दिया है, धारा के अनुकूल वाला चाल, X पॉलस Y, यह देखिए, आप एक काम का बीच में त फिर ऐसे काड भी सकते हैं, दो दहियां, 20, जब तिर्चा, तिर्ची गुणा की जएगा, तो इधर तो कुछ है नहीं, तो हो जाएगा, X पॉलस Y, आइधर अकेले क्या बचिए, 10 समीकरण, 1, समीकरण, 1 बन गया, वैसे ही, इस्तिती 2 में, एक बेर बेचारी सीधा गई है और दूसरी कंडिशन में, दूसरा कंडिशन में क्या हुआ है, कि पानी इधर से जा रहा है, इधर से चणने की कोशिस कर रही है, लेकिन परयास की है, लेकिन 2 घंटा में 4 किलो मीटर ही गई है, तो यहाँ घंट किलो मीटर दूरी है, कितना घंटा में, 2 घंटा में, समय 2 और आपका दूरी 4 km से गही है तो इस फीड से कहा उतो रोक दिया ना पाणी रोक दिया तो देखिया यहां पर प्रतिकूल का स्पीड यह है चाल यह तो यहां हो जाएगा आपका समय बराबर दूरी बटा चाल ये भी दो घंटा ली है लेकिन दूरी चार किलोमीटर और X-Y चाले कम हो गया है तो जाहिर सी बात है कि कम दूर जाएगी 2 घंटा में जब तिर्चा-तिर्ची ये गटा दीजे दो दूना चार तिर्चा-तिर्ची गुणा पर समिकरण 1 क्या है? X-Y is equal to 10, X-Y is equal to 2 देखिए जोडने पर इसलिए क्यों कि जाएगा है? सीम्बल हमको बदलना थोड़े ना है ऐसे ये कट जाएगा ठीक है? प्लस में 1X, 1X कितना? 2X, 10 और 2, 12 जब कटाएगा तो 2, 12, X बराबर 6, X बराबर 6 है, X का मान कहीं ले जाके भर दिये समिकरण 1 या 2 में, X का मान समिकरण 1 में रखने पर समिकरण 1 है, X plus Y बराबर 10, X का मान कितना है? X का मान 6 आया है प्लस में Y is equal to 10, ठीक है? 6, ये प्लस में है, देखिए, बराबर को उदर जाता है तो सिमर बतलता है, प्लस में उदर जाएगा तो माइनस में Y बराबर 10, माइनस 6, Y बराबर हो जाएगा 4 अब बताईए, X आप क्या माने है? X माने है रीतू की चाल, रीतू कितना तैर सकती है? तो 6 किलोमीटर है, आपका कितना है? 6 किलोमीटर आप इसकी चाल माने, किलोमीटर प्रती घंटा यहां लिग देजिए यानि एक घंटा में रीतू 6 किलोमीटर तैर सकती है, और अब पानी कितना पानी को माने हवाही, तो पानी एक घंटा में 4 किलोमीटर प्रती घंटा जा सकता है तो देख लीजेगा इधर से रितू अगर 6 के हिसाब से जा रही है अब पानी भी 4 के हिसाब से जा रहा है तो उसका inцом भी दुलूम मिल जाएगा तो 10 हो जाएगा लेकिन बेचारी रितू तो 6 का दंद लगाई है ठीक है यहां पे आपसे जो पुछा जा रहा था वही हो गया आप लिख सकते हैं अगर लिखना हो तो रित्यू की चाल क्या हो जाएगा 6 किलमेटर प्रति घंटा और यहां पे धारा की चाल Y किलमेटर प्रति घंटा तो लिजिए इसका इसकी शुट और उम्मीद करते हैं कि आपको तो बहुत ही बहतरीन तरीका से समझ में आया होगा और फिर हम लोग बीना देर किये देखते हैं next question second question देखते हैं बहुत ही मज़दार तरीका से और इस सब question जो भी stripe का आएगा तेकि हम लोग दो तरीका से इसको हम लोग trick द्वारा भी आपको हम समझा देंगे ठीक है लेकिन यहां समझेगा एक हम आपको काम दे रहे हैं वो काम है क्या ध्यान से समझेगे मानले यह आपको complete कर रहें तो आप बताए कि इस काम को जो हम आपको दिए हैं इस काम को आपको complete करने में यह धीट होना काम क्या एक ठो काम है कौन सा एक ठो रोटी आपको खा जाना है तो काम तो एक ही होना है, दुसरा काम तो आपको दिये नहीं है, ठीक है, तो कितना दिन लगा दे रहे हैं, चार दिन लगा दे रहे हैं, एक हो काम करने में आप चार दिन लगा दिये, कितना सरम का बात है, लेकिन फिर भी सोचीए, तो बताइए कि अगर आप एक दिन में कित यानि एक दिन में आप एक बठाटा चार हिससा खा रहा हैं। ब्तलब चार हिस्सा है जिसमें से तीन दिन में आप टीन हिस्सा खा रहें हैं एक और च हिस्सा आप छोड़ दे रहें और चार दिन में तो चार्वट्टा चार चैर कम चैर यहां आपका पूरा रूटी गंपलीट हो जाजा रहा है समझ मैं है तो यहाँ वही question बोला जा रहा है एक चीज याद होगा कि एक दिन में एक बटा चार आप काम कर रहे हैं यहाँ देखिए कर रहा है कि दो women and five men can together finish a embroidery work in four days कर रहा है कि दो और पांच यानि कि दो महिलाएं और पांच पुरुस किसी काम को खतम करते हैं ठीक है चार दिन में खतम कर देते हैं अब बताईए कि दो औरत मिले यानि महिला दोठो आप पांश्ठो आदमी दो महिला और पांच अदमी दो मतलब यह दो जन मिल करके यह टोटाल मिला के को आदमी हो गया साथ आदमी मिल करके एगो काम को चार दिन में complete कर रहा थोड़ा सा सोचिए अदमी भाग गया बोले कि अकेले काम को खतम करो तो बहुत ज़्यादा समय लग सकता है ठीक है तो पहले एक काम करते हैं पहले कुछ सेंसमाज लेते हैं जबकि दो औरत यह दो महिला और पांच पुरुस मिल करके चार दिन में करते हैं तो पुछा जा रहा है कि अगर उका काम अकेले एको औरत को दे दिया जाए जो चार दिन का काम है न अकेले एको औरत करेगी तो कितना दिन में कंप्लीट करेगे या फिर अकेले एक क्या करेगे पुरुस यानि मैन करेगा तो कितना दिन में कंप्लीट होगा तो सबसे पहले काम कितना है यह पता करें आपको का महीला काम पहले लिख लो यहां देखो कि माना की माना की एक महीला द्वारा on a कार्या को Papus पूरा करने में लगा समय एक महिला उस काम को कम्पलीट कर रही है कितना दिन में नहीं पता है तो X डे माल लेते हैं निए X दिन में तथा एक पुरुस को कार्या पूरा करने में लगा समय Y एक महिला उसी काम को X दिन में कम्पलीट कर दे पूरा काम कम्पलीट जो काम दो महिला और पांच पुरुस मिल करके चार दिन में कम्पलीट करते हैं अगर एक अकेली महिला को दिया जाए तो समय ज़्यादा लाएगा नहीं पता है कि कितना ज़्यादा लाएगा तो X माल लिए, एक अकेला पूरुस को काम करना है तो Y दिन में complete करेगा, ठीक है, अब बताइए कि वो X दिन में जब महिला complete करेगी, तो एक दिन का काम वो एक दिन में कितना कर पाएगी, माल लिजे कि आपको 4 गोरोटी पूरा खाना है, पूरा क पता रहेगा, तो पूरा काम कितना दिन में complete होगा, पता हो जाएगा, तो एक महिला द्वारा एक दिन में किया गया कारिया, यहां इस परकार, इस परकार, एक महिला द्वारा, एक दिन में किया गया कारिया, कितना हो जाएगा, तो देखे, जब पूरा काम एक दिन में complete कर तो एक दिन का कार्य कितना हो जाएगा 1 by x और एक पूरुस द्वारा एक दिन का कार्या एक दिन का कार्या ऐसे भी लिख सकते हो कितना हो जाएगा 1 by y यह एक दिन का कार्या देखिए जब कि औरत कितना है दो औरत है यानि कि एक औरत एक दिन में one by x करती है तो दो औरत कितना करेगे तो यहाँ देखिए यहाँ पर है दो औरत यहाँ प्रसन से यहाँ लिख दो प्रसन से एक दिन में एक औरत one by x करती है लेकिन यहाँ औरत कितना है दो डो है अब प्लस यहाँ देखिए man कितना करते हैं one by y लेकिन man है कितना पांच है ठीक है आई दोनों मिल करके एक दिन में दोनों मिल करके तीन और पांच आदनी मिल करके चार दिन में complete करते हैं तो एक एक दिन का इनका निकल गया तो एक दिन में काम कितना जो काम चार दिन में complete होता है, तो एक दिन में वह काम कितना होगा, एक बटा, चार, इतना समझ में आया, जब ये एक बटा, चार हो गया, इसको आप एक तरीका से, ये दुसरा condition देखिए, दुसरा condition में, औरत कितना है, तीन औरत है, तो तीन है, एक बट्टा एक्स होज़ेगा, सेम वैसे ही, आप खुलावस, वा मैन कितना है, six, और one by y, अई दोनों मिल करके, काम कितना दिन में करते हैं, तो दोनों मिल करके, काम को करने में कितना समय लगा हैं, आप यहाँ देख सकते हैं, कितना समय लगा हैं, तीन दिन लगा है, तो एक दिन का कार्य है, one by three, अब आपको एक चीज हम बताए थे, यहाँ पे बताए क्या थे, को one by x, बटा वाला कभी भी दिया हो, तो बटा हटाने की कोशिश करते हैं, one by x बराबर कितना हो जाएगा, a मान लो या b मान लो, ठीक है, a मानते हैं, one by y बराबर क्या हो जाएगा, b मानते हैं, तो one by x के बराबर a लिख दें, तो two यह हो जाएगा, यह equation जो समी करण है, वो सीधा सीधा समी करण बन जाएगा, उसके बास से कोई भी बिदि लाया के, हम लोग हल कर सकते हैं, मन लाके और ध्यान से इसको देखिएगा, अब यहाँ पे देखिए तो, जब यह हो जाएगा, तो यह main equation मनेगा, two, one by x के बराबर a लिख बराबर लिख देंगा, a प्लस, five, b बराबर एक बटा चार, समी करण एक इसको मानिए, अगर आप हटाना चाहते हैं, बटा को तो भी हटा सकते हैं, कोई दिकत नहीं है, जब बीच में क्या हो, बराबर हो, और नीचे चार हो, तिर्चा तिर्ची गुणा करते हैं, तो चार में दोनों से गुणा भी कर सकते हैं, यहां पर, क्या कीज़ेगा, यहां देखिए, जब आपको समी करण मिल गया, एक और दो, तो यह काम कीज़े, यही दोनों को बराबर करके काट देजिए, समी करण एक में अगर हम तीन से गुणा करें, यहां दो से, गुणा कर घटाने पर, तो यहां कितना से गुणा कीज़े, तीन से, यहां कीज़े दो से, यह हो जाएगा आपका तीन दूना छोव ए प्लस, तीन पचे पंदरा भी, गुणा सब में करते हैं, और यह तीन में एक से तद तीन बटा में चार, वैसे यह भी हो जाएगा, तीन दूना छोव ए प्लस दो तीन चोव ए, और यह हो जाएगा, छोव दूना बारा भी, और बराबर यह हो जाएगा दो बटा तीन, यह घटाने पर कीए हैए, तो सिंबल बदल जाएगा, जब यह बदलेगा तो कड जाएगा 15 में से 12 जाएगा तो 3B और बड़ाबर यह जब घटा यहां घटाओ है न तो यह बटा का घटाओ जाएगा जब एक बड़ाबर यह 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 जाएगा लेकिन छोड़िए अभी यहां हमनों डायेट कोस्टन को देखते हैं बी कामान कितना गया एक बटा चति जब बी कामान एक बटा चति तो ले जाएक किसी समीकरण में भर दिजिए आपके बास यह भी समीकरण है यह भी है तो ले जाएक हम किसमें बरे जब यह तो एक काम करते हैं बी कामान समीकरण दो में रखने पर असान रहेगा दो है थीरी ए प्लस सिक्स बी इज ऎफ़ल टो वन बाई थीरी ए प्लस सिक्स बी कामान कितना है बी कामान ए एक बटा 36 और is equal to 1 by 3 36 हो जाएगा 3A plus 1 बटा 6 बड़ाबर 1 बटा 3 नमबर को नमबर को पलस में इधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा ठीक है? तो 3A बड़ाबर 1 बटा 3 माइनस 1 बटा 6 3A बड़ाबर 6 3 दूना 6 2 माइनस 1 3A बड़ाबर हो जाएगा 1 बटा 6 एक कमान निकालना है तिरचा तिरचा तिरची गुणा कर जाएगे यहीं पे छोड़ी है 3 को भेज़ दिए 1 बटा 6 तिरी 18 आपका A बड़ाबर आया है 1 बड़ाबर आया है 1 बड़ाबर कितना? 36 एक काम किजिए B बड़ाबर आपकुछ माने है और A बड़ाबर A बड़ाबर माने है 1 बड़ाबर लिखिएगा यहाँ पे इस परकार इस परकार 1 बड़ाबर क्या है? A है तो लिखिए 1 बड़ाबर X A कमान 1 बटा 18 जब तिरचा तिरची गुणा किएगा तो X बड़ाबर आपका 18 आ जाएगा ठीक है? और यहाँ पे देखिए यहाँ पे B क्या माने है? 1 बड़ाबर कितना हो जाएगा? B हो जाएगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? 1 बड़ाबर आपका माना है 1 बड़ा 36 तो B बराबर आपका हो जाएगा 36, ठीक, sorry, Y बराबर आपका हो जाएगा 36, आप माने क्या है, ध्यान से समझे, एक महिला द्वारा किया गया कारे को X माने है, ठीक है, तो महिला केतना दिन में काम को Prince करेगे, यहाँ पे A माने है न, महिला होला, दो महिला है यहाँ पे और यह कितना हो जाएगा पांच मैन है ठीक है तो इस हिसाब से आपका X बराबर आपका एंसर कितना है या महिला एक महिला यानि कि 18 दिन में काम को पूरा किया जाएगा और यह पूरुस कितना करेगी यह पूरुस करेगा आपका 36 दिन में यह पूरा क उसको बेचारे पूरुस एक पूरुस च्छाथिस दिन में करेंगे अब वही महिला कितना दिन करेंगी अठारा दिन में उसी काम को करेंगे यहां महिला बहुत फास्ट काम कर रही है देखें इसकाद मुझे सबसे असाथ रिक देखते हैं देखें कि दो ओमैन एपलस दिन में complete करती है जबकि अगर तीन में और पोलस में 6में में जाए उसी काम को केतना दिन में लो करता है तीन में करता है ध्यान से स्कॉशन को समझ değişएगा काम वभा हुए यह दून 20 man, a man को इधर लएगा, तो कितना हो जाएगा? 18 man, यह 9 woman अगा, पलस में इधर जाएगा, तो 8 woman हो जाएगा 20 गो आदमी में से 18 आदमी तो 2 आदमी बचे, और यह woman में यह हो जाएगा, तो कितना? एक woman बचे अब यहां सोच के थोड़ा सा बताइए कि एक औरत दुगो आदमी के बराबर काम करती है एक औरत अकेले दू आदमी काम करेंगे किसी काम को वे काम अकेले एक औरत कर रहे है यहां सोचके बताइए देखिए यहां पर कितना दिन में काम कंप्लीट हुआ ait इस देखिए दो ओमेन है या फिर इधर देखीए तीन हो मैन है अपॉलस लिए शिक्स मैन है इस काम को केतना दिन में किया है लो तीन दिन में आप बताइये कि एक अकेली ँरत दूग ओ आदमी के बराबर है तो चार आदमी रहेंगे तो अकेले दू गवरत काम कर देगी जब छो आदमी रहेंगे तो अकेले तीन गवरत काम कर देगी कहाए कि ये इसके दुगुना है न यानि कि जहाँ छो ओमेन होंगे वहाँ को गवरत काम करेगी तीन गवरत काम करेगी तो बताइए तीन गो ओमेन है जहाँ छोव आदमी है उहाँ कोग ओरत काम कर सकती है तीन गो ओरत काम कर सकती है तीन और तीन कितना हो जाएगा छोव ओमेन किसी काम को कितना दिन में कर सकती है तीन दिन में कर सकती है अब यहाँ हो गया काम खतम जब छोव आदमी छोव ओरत क ठीक है एक ओमेन किसी काम को पूरा करने में कितना दिन कम्प्लिट है अठारा आपका वैसे एंसर भी आ है कि एक ओरत किसी काम को कितना दिन करेगी अठारा दिन में आमेन उससे दुगूना समय ले रहे हैं तो मेन एगो कितना करेगा एगो मेन करेगा इससे डबल है जहां एक और 18 दिन में complete करेंगे वहाँ एक मैन कितना दिन में 36 दिन में दुगुना काम complete करेंगे दुगुना समय ले ले रहा है तो यह 100 ट्रीक आपका अराम से समझ में आया होगा अब हम लोग देखते हैं next question देखें इसके बाद यह third number question है बहुत ही असान है देखें पहले question हम लोग स तो first बारे में वो 60 km जाती है train से तो 300 में से 60 km जब train से चली गई तो जो बच गया वो bus से जाती है तो कितना बच गया दूसरो 40 km बच गया अब यह 60 km train से और 240 km bus से जब जाती है तो उसको 4 घंटा समय लगता है पहला condition याद रखिए जब वो एक बार 60 km गई है किसे train से प्ल तो किस तरह जाती है पहली बार 100 km train से गई है तो कितना बच गया 200 km बच यह किए कि उसका घर तो 300 km है तब उसको लगता है 4 घंटा 10 मिनट 4 घंटा एच मतलब आवर यानि घंटा होता है 10 मिनट 10 मिनट इसको ज़्यादा समय लगा है तो बताइए कि train का speed क्या है और bus का speed क्य निकालना है कि वही आखिर कर क्या बात है कि train से जाने पर जल्दी पहुंच जाना सही है लेकिन लग रहा है काफी slow चल रही है ठीक है तो दूनों का speed निकालना है क्या होगा तो सबसे पहले दोनों के speed को हम लोग मानते हैं देखिए जैसे मानेंगे तो दोटो देखिए दो ततहा कि बस की अ बस जानी और बशी कि कीलो मेटर लिखलो मीटर प्रती गSuंट किलो मीटर प्रती गहंटा जिसमें किलो मीटर dipping क्थ गहंट दोनों झाल होता है टीक है और यह बता चुके हैं ट्रीक कि कैसे होता है यहां समझेगा बाबू जब यह चान हो गया train का एकस किलोमेटर के हिसाफसे भाग Christ, PTA नहीं है, तो एकसे ना मानेंगे और बस जा रही है, वारी किलोमेटर के हिसाफसे, तो समाई इसमें लगा है कितना? यह वाला चार घंटा लगा है और दूसरी बार में मतलब यह वाला नहीं दोनों को मिलाया गया है तब लगा है आगे यहां देखते हैं जब एक बार किसे गई है ट्रेन से गई है ठीक है अब प्लस एक बार किसे गई है बस से गई है तो जब 60 km ट्रेन से गई है अब 240 km बस से गई है तो समय कितना लगा है उसको 4 घंटा दूसरे कंडिशन में क्या हुआ है ट्रेन यह है दूसरे कंडिशन में 100 किलिमिटर गई है किस से ट्रेन से आप बस से गई है 200 किलिमिटर तो लगा है कितना 4 घंटा 10 मिनट यही ना 4 घंटा 10 मिनट यही दोनों में समय लगा है इसमें 4 घंटा लगा है इसमें तो बताइए इसके द्वारा भी कुछ समय लगा होगा इसका समय अलगा, दूनु समय मिला के कितना घंटा लगा है, चार घंटा लगा है, इस दूनु समय मिला के कितना घंटा लगा है, चार घंटा दस मिनट लगा है, समझ में आया है, जैसे जब ट्रेन से आप गए हैं, तो मानिजी कि सो क्लिन लगा हैं, तो इसका कुछ समय लग जब बस चलेगी उसके लिए कुछ समय लएगा दोनों को टीवन टीटू एक को माली है अग दुनु समय मिला के कितना घंटा लगा है चार घंटा लगा है याद रखेगा अब यहां पर बताई यह समय बराबर का होता है समय बराबर होता है दूरी अब बटे में चाल तो ट्र इसनी बार में ट्रेन कितना गई है तो दूसो चालिस गई जब यह साठ जाए तो इसका चाल क्या है तो चाल है आपका वाई अदूनु मिला के समय कितना लगा है चार घंटा वो लिख दिया है यह इसका वैलू हम भर दिया है अब बताए कि यहां पर पुछ मान सकते हैं इ आँ इस तिती टू लिखते हैं इस तिती टू टीए एट टी फूण पुलस टीटू बराबर चार घंटा-दस मिनट 14 घंटा-दस मिनट इसका मतलब समझ में आरा हम क्या लिख रहे है ठीह हम क्या लिख रहे है दूसरा कृपश्यान से आप समझेगा चार घंटल की ट्रेन है और यह बस ट्रेन रया कि इतना समय लगा तो यह निकालना है तो जब समय वराबर निकालना है तो है न्होंटी दस मिनट को घंटा में बदलो तो चार घंटा तो ठीक है दस मिनट को जब घंटा में बदलिएगा तो 60 से दे दीजिए आप भाग कितना हो जाएगा एक बटा चार पूनांक एक बटा चो हो जाएगा चोचोगा 24 एक 25 बटा चो घंटा हो जाएगा कितना हो जाएगा ये 25 बटा में 6 ठीक है तो ये आपका हो गया देखिए समी करण 1 ये हो गया समी करण 2 आपका ये हो गया अब बताएगे इस टाइप के कोश्चन आप पढ़े हैं कि नहीं बटा वाला कोश्चन हम पढ़ा चुके हैं इसके उपर एक नमर जो कोश्चन था व स्वाले को क्या मानेंगे ये अभी मानेंगे साइड करके और उसके बास सल्व करेंगे तो यहां देखिए वन बटा एक्स बराबर हम मानते हैं पी और वन बटा वाई बराबर हम मानते हैं क्यू ठीक है ये याद रखे तो जब साथ को हम लोग यहां पे साइड करेंगे पी प्रस कितना हो जाएगा 200 q बराबर में हो जाएगा ये 25 अभर तहरा हो ना a काम कीजिए जा बीच में बराबर हाना तो तीर स्रीजा रूटा हो जाता है तो गुणा के पी और यह चो दूना कितना हो जाएगा बारस क्यू बराबर में बचेगा किदर पचीस बचेगा अब बताए कि यह समिकरण क्या है एक दो तो इसको मान लेजिए चलिए ऐसे ही हम लिखते हैं एक दो तो इसको मान सकते हैं तीन और चार अब दूगों को बराबर किजिए हो सकता है यहां क्या है आपका 60 अराम से बराबर हो सकता है खाली इसमें कितना से गुणा कर जिए समीकरण 3 में 10 से गुणा कर गटाने पर तो 3 से गुणा जब किजेगा तो यह समीकरण 3 में 10 से गुणा किजेगा तो यह कितना हो जायएगा 600P पलस यह हो जायएगा 210Q बराबर में 25 गटाने पर तो सिंबल बदलिए यह कतम हो जायएगा 24 में से 12 हो जाएगा तो यहाँ पे हो गया आपका 12 Q और 40 में से 25 जाएगा तो आपका हो जाएगा 15 यहाँ देखे, Q बराबर हो जाएगा 15 बटा 12 अब यह कैसे कटा हीगा तो पहले देखे, 12 कटा यह 3, 4, 12, 2, 0 नहीं कटा तो उतार देजी 3, 5, 15, 15, 15, 15, 40, 80, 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 80 है ताकि बनाने में आपको भी समझ आएगा एक तबार सीन सोट लीजिए हम इधर बनाते हैं यहां पर क्यू का मान क्या किजिएगा आप समिकरण तीन में रख देजिए क्यू का मान समिकरण तीन में रखने पर समिकरण 3 है साथ पी पुलस 240 क्यू बराबर चार साथ पी पुलस 240 क्यू कमान कितना है तो एक बटा औसी है बराबर में चार एक जिरो से एक जिरो खतम एक बटा 60, यहां तक आपको समझ में आया होगा, अब आते यह P बराबर कुछ माने हैं, एक बटा X माने हैं, और Q बराबर एक बटा Y माने हैं, यही न माने हैं, तो बस इस परकार यहां लिख दीजिए, इस परकार, इस परकार, यहां पर P बराबर क्या है, 1 by X, P का मान भर प्रतिघंटा पर 50 गाल गया आप एक सोरव क्या मद advertised रिचा रिख सराए साथ किलोमिटर प्रती घंटा ट्रेन का हो गया ए अग हांने के एंग घंटा में बस जा रही है चाली डिख यह तो इस पीड़ इसकी लिए तो समय जाधा लग रहा था यह तो्ग एक इसका मतलब ट्रेन उतना फास्ट नहीं चल रही है, तो देखना लिजें, यहीं पर यह 60 केस पीड चल लिए, यह 80 केस पीड चल लिए, तो इसका एसकीन सोट ले लिजें, यह 3rd पार था, यह 2nd वाले, यह 3rd हो गया, उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आया होगा, और इस इस वीडियो में आपका पूर रूप से यह 3.6, यानि 3 लेशन कम्पलीट हुआ, अगर वीडियो बहुत ही जब आप दस्त लगे, तो इस चैनल को आप सब्क्राइब कीजिए, और ज्यादा स्यादा अपने दोस्तों में सेर कीजिए, ताकि आपके सब फ्रेंड, जो दोस् मन है, वो भी उसको भी बिनिफिट, वो भी उन लोगो भी इस वीडियो का बिनिफिट उठा सके, तो फिर हम लोग देखेंगे अब अगले लिशन में तब तक के लिए जय हिंत,